नमस्कार आदाब दोस्तों, हिंदू समें आपका स्वागत है। मैं हुए इकराम बात करते हैं इरान के जो नए राश्पती बनी है इबराहिम राश्पती हैं। अब इनको लेकर सबसे ज़्यादा टेंशन बढ़ी है इसराइल की इसराइल के विदेश मंतराले से तमाम इस तरह के बयान जारी किये गए हैं जिसमें वो इबराहिम को कसाई तक बता रहे हैं और कह रहे हैं कि ये एक तरह से खोकार टाइप का इंसान है जिसने कहीं हजार ल बन के रह गया और जो इरान के सर्वोच निता अजतुलाह हमेनी वो उसके बाद लाइम लाइट में आए और आज भी सबसे बड़े निता उन्हें ही माना जाता है अब यहाँ पर नहीं सरकार बनने के बाद इसराइल की तरफ से कहीं यसी सारी चीज़े कहीं गई हैं जिसम अपनी तेजी लाएगा क्योंकि पहले उस पर परतिबंद अमेरिका ने लगा रखा था डोनाल्ड टरंप की सरकार में लेकिन अब फिर से लगता है कि इरान वापस उसी रहा पर चलेगा और परमानू जो बं है उसको बनाने में बड़ी तेजी दिखाएगा इसराइल ने क सरकार बदली है उस पर तो वो कहा रहा था कि इरान के गलती है और इरान साफ इसराइल इस बार उसे साफ कर देगा इरान ने भी आरूप लगा थे कि इसराइल में जो सरकार बनी है वो बेंजयमिन इतन्याओं से भी ज़्यादा खतरनाक वाली सरकार बनी है वो उन पर चा कहा गया है सरकार बनने के बाद। सबसे पहले मैं आपको एक अपडेट देता हूँ कि जब नेक्टेली बैनेट अभी हाल फिलाल परदान मंतरी बने इसराइल के तो हमारी गोर्दी मीडिया की तरफ से इस तरह के कुछ आप लोग देख सकते हैं कुछ टाइटल और खबरे चलाए गई कि अगर इस बार कोई गलती इरान ने की तो इरान जो है साफ हो जाएगा लेकिन अब जैसे ही वहाँ पर इरान में सरकार बदली है तो फिलाल उसने खामोशी खत्यार कर लिया है फिलाल वो चूप है अब यहाँ पर सबसे पहला जो बयान ट्विटर पर जारी किया गया इसराइल के विदेश मंतराले के एक परवक्ता है जिनका नाम है अब यहाँ पर सबसे पहला बयान जो इसराइल के विदेश मंतराले की तरफ साय है उनके जो परवक्ता है लियो और हायात उन्होंने ट्वीट किया जिसके बाद उनकी काफे आलोचना भी हुई है उन्होंने सीधा सिदा इबराहिम भी को एक कसाई बताया और कहा कि इससे बड़ा कट्टरपंती इनसान पूरे इरान में नहीं है अब ये अपने प्रवानु का आरे करम को बड़ी तेजी के से आगे बढ़ाएगा और इनसात ये का आगे 1988 के दोरान इसने तकरीबन 5000 लोगों की हत्या एक तरह से जी थी और ये तहरान का कसाई है कसाई तक की उपादी इबराहिम को दी है ज़राहिम ने तो ये ज़राहिम एक तरह से बोकलार्ट सामने आ रहे हैं कि जिस तरह से ओ फिलाल बयान बासी कर रहा है इबराहिम के बारे में आपको बता दू को राजनीती भी अच्छी तरह से जानते हैं जज रही हैं और सुरूर से ही आयतुल्ला खुमेनी के साथ जुड़े रहे हैं और जब इरान में बदलाओ चला था उस वक्त इन्हें कहा जाता कि इन्हों ने जितने उस वक्त के जो राजनीतिक लोग थे उनको मोत की सजा सुनाने का काम किया था इस्राइलिन पर लगतार आरुप लगा रहा है और इन्हें कसाई की उपादी दे रहा है इसके अलावा तमाम आस-पास के देश चाहितुर्की हो सीरिय या फिर हमास से जुड़े लोग हो, फिलिस्तिन से जुड़े लोग हो, सब ने इन्हें मुबारक बाद भेजी है, पुतिन कभी ये कहना है कि इरान की जुनी सरकार बनी है, हमारे उसे अच्छे रिष्टे और वरिष्टे में बनेंगे, तो अब देखने वाली बात ये होगी अमेरिका इस पर अपना क्या रूख लेगा, क्या जो कारेकरम अमेरिका ने इरान का रूखा हो था, पर्तिबंद लगाया हो था, क्या वो हड़ जाएगा, क्योंकि फिलाल बाइडन की सरकार बनने के बाद कहीं सारे तरीके ढूंडे जा रहे हैं, इरान से बात करने के दोनों ही सरकारी बड़ी सक्त हैं, और दोनों नहीं सरकारे जो बनी हैं, उनमें काफी सक्त हैं, वहीं जहां इसराइल में एक तरह से लंगडी लूली सरकार बनी हैं, बैसोक्षियों के सारे टिकी हैं, कम-कम सामसाद वालों ने आपस में मिलके एक सरकार बना लिए हैं, व तो आने वाले दिनों में जो भी अप्डेट आएगा, वो मैं आप लोगों तक पहुंचाता रहूंगा, तो उन सब को देखने के लिए आप दोज देखते रहें, वो चैनल को सब्सक्राइब करें.